बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Review Exercise 5। Review exercise का फर्स्ट क्वेश्चन है multiple choice question, choose the correct answers. इसमें आपने करेक्ट आंसर्स बताने हैं। अब इसका फर्स्ट है the factors of x square minus five x plus six are. Student, इन्होंने हमें एक टर्म दी हुई है और हमने इसके फैक्टर्स बनाने हैं। इसके फैक्टर्स हम कैसे बनाएंगे स्टूडेंट? जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे पास जो वेरिएबल है एक्स स्क्वायर, इसके साथ हमारे पास कोफिशिएंट क्या है 1, एंड then यहाँ पर कांस्टेंट हमारे पास क्या है 6। अब ये आप इस तरह करें कि 1 को मल्टीप्लाई करवाएं 6 से तो हमारे पास क्या आएगा 6। अब स्टूडेंट यहाँ पर हम फैक्टर्स इस तरह बनाएंगे कि हम कोई भी ऐसी दो वैल्यूज़ लें जिन्हें मल्टीप्लाई करवाएं हमारे पास आए 6, एंड then जब उन्हें हम माइनस या प्लस करवाएं तो हमारे पास आए माइनस फाइव। अब ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं कि जब जो आप लें तो वो हमारे पास 6 आए। अगर हम इस तरह कर लें कि माइनस टू को मल्टीप्लाई करवाएं हम माइनस थ्री से तो स्टूडेंट हमारे पास 6 आएगा ना, पॉजिटिव 6 होगा। एंड then जब हम इन्हें ही माइनस टू को प्लस या माइनस करवाएंगे 3 में से, आपको पता है प्लस माइनस माइनस होता है, तो हमारे पास क्या आएगा माइनस फाइव। तो इसका क्या मतलब है कि ये जो हम मैंने फैक्टर्स लिए हैं बिल्कुल करेक्ट है। अब हम इसे पुट करते हैं। तो मैं यहाँ किस तरह लिखूंगी, x square minus five x plus six. अब मैं क्या करूँगी, x square minus three x minus two x plus six. यहाँ से मैं एक्स को कॉमन ले लूँगी, क्या आएगा एक्स माइनस थ्री। यहाँ से मैं क्या कॉमन लूँगी माइनस टू, तो हमारे पास क्या आएगा एक्स माइनस थ्री। अब देखें कॉमन हमारे पास कौन सी वैल्यू है x minus three, and then यहाँ पे हमारे पास आएगा एक्स माइनस टू। तो आप देख सकते हैं कि student A B and C में डी में हमारे पास करेक्ट कौन सी वैल्यू है। तो आप देख सकते हैं कि स्टूडेंट जो बी हमारा है वो करेक्ट आंसर है। अब मैं यहाँ से इसे रेज कर देती हूँ ताकि हम जब इसका सेकंड पार्ट करें तो हमारे लिए इजी हो। अब स्टूडेंट आप देख सकते हैं कि इसका सेकंड है factors of eight x cube plus twenty seven y cube are. यहाँ पर हमें क्यूबिक दिया हुआ है तो हमने इसके फैक्टर्स बनाने हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि student a cube plus b cube is equal to a plus b a square minus a b plus b square. ये हमारे पास फार्मूला है। यहाँ पर इन्होंने हमें एट एक्स क्यूब दिया हुआ है, मीन्स कि एक्स के ऊपर क्यूब है। हम कोशिश करेंगे कि स्टूडेंट हम होल का क्यूब कर लें। हम होल का क्यूब किस तरह करेंगे कि जो यहाँ पर ए है यहाँ पे मैं कर दूंगी टू एक्स का क्यूब पुट कर दूंगी। आपको पता है जब 2 को हम 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करवाते हैं तो हमारे पास 8 ही आता है। प्लस अब यहाँ पर हमारे पास है ट्वेंटी सेवन, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगी कि स्टूडेंट अगर मैं थ्री को यहाँ पर लिख दूँ थ्री वाई का क्यूब, आपको पता है जब थ्री को हम थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करवाते हैं तो हमारे पास ट्वेंटी सेवन ही आता है। अब मैं क्या करती हूँ, इक्वल का साइन डालती हूँ एंड then ए की जगह मैं टू एक्स पुट करती हूँ, बी की जगह मैं थ्री वाई पुट करती हूँ। Two x plus three y, यहाँ पर क्या करूँगी मैं टू एक्स का स्क्वायर माइनस, यहाँ पर मैं लिख लेती हूँ ए की जगह मैं टू एक्स, बी की जगह मैं थ्री वाई लिखूँगी, प्लस बी हमारे पास है थ्री वाई का स्क्वायर मैं यहाँ पर लिख दूँगी। अब देखें, अब यहाँ पर मैं इसे सॉल्व करती हूँ, फिर देखती हूँ कि हमारे पास कोई ऐसा करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पर। अब देखें मैं इसे सॉल्व करती हूँ, two x plus three y देखें into two to the four, four x square minus three to the six x y plus three three the nine y square. तो स्टूडेंट आप देखें कि यहाँ पर कौन सा ऐसा ऑप्शन है कि जो ये हमारा करेक्ट हो। यहाँ पर आप देख सकते हैं student two x plus three y four x square minus six x y plus nine y square. इसका क्या मतलब है कि स्टूडेंट जो हमारा सी ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट ऑप्शन है। अब मैं चलती हूँ स्टूडेंट अपने पार्ट थ्री की जानिब, जो कि है factors of three x square minus x minus two. अब हमने इसका फैक्टर्स फाइंड आउट करने हैं। इसके फैक्टर हम सिंपल किस तरह फाइंड आउट करेंगे कि स्टूडेंट आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कोफिशिएंट है x के साथ वो हमारा है three and then constant term यहाँ पर हमारे पास क्या है माइनस टू। अब देखें, अब जब मैं थ्री को मल्टीप्लाई करवाऊंगी माइनस टू से तो हमारे पास क्या आएगा माइनस सिक्स। अब देखें हमने कोई ऐसी टर्म लेनी है कि जो हम मल्टीप्लाई करवाएं, सॉरी वैल्यूज़ लेनी है तो हमारे पास आए minus six and then plus या माइनस करवाएं तो स्टूडेंट हमारे पास आए यहाँ पर माइनस वन। एक्स है, एक्स के साथ कोफिशिएंट वन हम कंसीडर करते हैं, आपको पता है, तो हमारे पास माइनस वन आए। अब मैं क्या करूँगी स्टूडेंट, मैं कोई सी दो वैल्यूज़ लूँगी यहाँ पर। अगर आपको मैं ले लूँ थ्री टू द सिक्स, अब आपको पता है कि माइनस थ्री को जब मल्टीप्लाई करवाएंगे टू से तो स्टूडेंट हमारे पास आएगा माइनस सिक्स एंड then जब माइनस थ्री को प्लस या माइनस करवाएंगे हम टू से तो हमारे पास आएगा माइनस वन। तो इसका क्या मतलब है कि जो मैंने वैल्यूज़ ली हैं ये बिल्कुल करेक्ट है एंड then मैं इन वैल्यूज़ को अब सॉल्व करती हूँ। यहाँ पर सबसे पहले मैं यहाँ पर टर्म लिखती हूँ three x square minus x minus two. अब देखिए मैं यहाँ क्या करूँगी, थ्री एक्स स्क्वायर पुट करूँगी एंड then यहाँ पर minus three x plus two x minus two. अब देखिए यहाँ से मैं थ्री एक्स कॉमन ले लूँगी क्योंकि फर्स्ट टू टर्म्स में से हमारे पास थ्री एक्स कॉमन आता है, तो एक्स माइनस वन यहाँ रह जाएगा। यहाँ से मैं प्लस टू कॉमन लूँगी तो एक्स माइनस वन यहाँ पर हमारा रह जाएगा। अब आपको पता है इन टर्म्स में से कॉमन क्या है हमारे पास, एक्स माइनस वन कॉमन है एंड then यहाँ से क्या आएगा थ्री एक्स प्लस टू।
अब देख सकते हैं कि स्टूडेंट यहाँ से हमारा कौन सा करेक्ट ऑप्शन है, x minus one, three x plus two. तो इसका क्या मतलब है कि जो डी है स्टूडेंट वो हमारा करेक्ट ऑप्शन है। अगर स्टूडेंट आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो please like and subscribe my YouTube channel Math by jojo. Student अब हम कर रहे हैं पार्ट नंबर 4 एमसीक्यू का सॉल्व, जो कि है factors of A four minus four B four are. इसमें हमने फैक्टर्स फाइंड आउट करने हैं ए फोर के and minus four B four. जैसे कि स्टूडेंट आप जानते हैं कि A square minus B square किसके इक्वल होता है, A plus B and then A minus B. अब हम स्टूडेंट क्या करेंगे कि यहाँ पर हमारे पास ए फोर है, अगर मैं इसे इस तरह करके लिख दूँ, ए की जगह ए स्क्वायर का स्क्वायर मतलब कि परफेक्ट स्क्वायर अगर मैं बना लूँ, माइनस यहाँ पर लिखूंगी मैं टू बी स्क्वायर का स्क्वायर इज इक्वल टू। अब देखें यहाँ पर मैं आगे क्या करती हूँ कि ए की जगह पे मैं यहाँ पर ए स्क्वायर पुट करती हूँ एंड then B की जगह पे मैं टू बी स्क्वायर पुट करती हूँ। फिर देखते हैं हमारे पास आंसर क्या आता है। यहाँ पर देखें मैं पुट करती हूँ A square and then minus two B square and A square plus two B square. अब देखें स्टूडेंट हमारे पास A square minus two B square और A square plus two B square, हमारा कौन सा जो यहाँ पर ऑप्शन है वो करेक्ट है। सिंपल मैं आपको अगेन बता दूं कि ये जो ए की पावर 4 है हम सिंपल इसे ए स्क्वायर में कन्वर्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो इसका बी ऑप्शन है A square minus two B square, A square plus two B square, ये हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है। आपकी मर्जी है स्टूडेंट पहले ए माइनस बी लिख लें या ए प्लस बी पहले लिख लें, जो आप चाहें वो आप कर सकते हैं इसमें। अब 5 है इसका, what will be added to complete the square of nine A square minus twelve A B. हम क्या इसमें ऐड करें जो हमारा ये स्क्वायर बन जाए। जैसे कि आपको पता है कि हमारे पास फार्मूला होता है A square plus two A B plus B square. ये देखिए स्टूडेंट हमारे पास एक फार्मूला है। अब मैं क्या करती हूँ कि जो नाइन ए स्क्वायर है अगर मैं इसे परफेक्ट स्क्वायर में इसका बनाऊँ तो कैसे बनाऊंगी, यहाँ पर मैं लिख दूंगी थ्री ए स्क्वायर। आपको पता है जब 3 का हम स्क्वायर लेंगे तो मेरे पास आता है 9। एंड then मैं यहाँ पर क्या करूँगी माइनस, यहाँ पर स्टूडेंट हमारे पास माइनस है तो मैंने यहाँ प्लस लिखा है, अगर मैं यहाँ पर इसे माइनस कर दूँ तो हमारे लिए आसानी रहेगी। फिर आप बाद में कहेंगे कि आपने प्लस यहाँ पर लिखा है, नीचे आपने माइनस से सॉल्व कर लिया है, तो इस तरह बिल्कुल भी नहीं होगा। अ, मैं यहाँ पर पहले ही माइनस लिख लेती हूँ। एंड then twelve A B.
अब आप यहाँ पर क्या लेंगे कि हमारे पास ट्वेल्व ए बी बन जाए। अब देखें अगर यहाँ पर मैं, ए, टू लूँ, ए की जगह तो मैंने स्टूडेंट थ्री ए पुट कर दिए, टू ये हमारे पास फार्मूले वाला ही है, थ्री ए। अब देखें थ्री टू तो हमारे पास हो गया सिक्स। अब सिक्स में हम क्या ऐसी चीज़ मल्टीप्लाई करवाएं कि हमारे पास ट्वेल्व आ जाए। आपको पता है सिक्स टू द ट्वेल्व होता है। अगर मैं यहाँ पर टू लिख दूँ बी की जगह पर टू, तो आपको पता है कि six two, uh, three to the six and six to the twelve, तो ये ट्वेल्व हमारा ए एंड then यहाँ पर मैं लिख देती हूँ बी भी साथ ही मैं इसके लिख लेती हूँ क्योंकि हमारे पास ट्वेल्व ए बी है ना यहाँ पर, तो मैं बी भी यहाँ पर लिख देती हूँ ताकि कोई मसला ना हो। अब देखें यहाँ पर हमारे पास ट्वेल्व ए बी बन गया है ना। अब आपको पता है कि हमने प्लस बी स्क्वायर जो यहाँ पर है, मैं बी की जगह क्या लिखूंगी, two B plus two B का स्क्वायर। अब देखें स्टूडेंट यहाँ पर आपको पता है कि, अ, टू टू था हमारे पास फोर हो जाता है, तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, अ, फोर बी स्क्वायर। आपको पता है ये सी ऑप्शन जो हमारा है वो करेक्ट है। अब इसका सिक्स है, find m so that x square plus four x plus m is a complete square. इसमें स्टूडेंट हमने क्या करना है, सबसे पहले तो मैं ये रेस कर देती हूँ ताकि हम यहाँ पे आसानी से कर सकें। अब देखें यहाँ पर x square plus four x plus m, student हमने यहाँ क्या करना है कि इसे कंप्लीट स्क्वायर भी बनाना है एंड then m की वैल्यू भी इसमें हमने फाइंड आउट करनी है। आप जैसे यहाँ पर मैं लिखती हूँ a square plus two a b plus b square, ये फार्मूला है, आप सब ही जानते हैं। अगर मैं यहाँ पर ये लिख दूँ एक्स की जगह ए, यहाँ पर एक्स स्क्वायर हो गया प्लस टू टू वैसे का वैसे ही आ गया, एंड then x की जगह ए की जगह मैं एक्स लिख देती हूँ एक्स। अब यहाँ पर हमने बी लेके आना है। अब मैं यहाँ पर बी क्या लूँगी कि हमारे पास फोर बन जाए। अगर मैं यहाँ पर बी टू ले लूँगी तो आपको पता है two to the four, four x हमारा हो गया प्लस अब ये बी है, अब मैं बी की जगह आपको पता है यहाँ पर मैंने टू लिया है तो मैं टू ही यहाँ पर लूँगी ना बी की जगह, तो मैं यहाँ पर टू पुट कर देती हूँ जो कि टू का स्क्वायर हो जाएगा। अब देखें यहाँ पर मैं क्या करती हूँ कि इसे सॉल्व करती हूँ x square plus four x plus four. अब स्टूडेंट इन्होंने हमें सिक्स में क्या कहा था कि हमने इसका कंप्लीट स्क्वायर भी करना है एंड then हमने इसमें एम की वैल्यू भी फाइंड आउट करनी है। अब देखें एक्स स्क्वायर, ये हमारा एक्स स्क्वायर हो गया, फोर एक्स, फोर एक्स हो गया एंड then M, M हमारा यहाँ पर क्या है फोर, तो इसका क्या मतलब है कि स्टूडेंट जो हमारा सी ऑप्शन है वो करेक्ट है। अब इसका सेवन्थ पार्ट करते हैं, factors of five x square minus seventeen minus x y minus twelve y square are. हमने इसके फैक्टर फाइंड आउट करने हैं। सिंपल जैसे मैंने आपको बताया था कि कॉफिशिएंट के साथ जो हमारे पास, um, सॉरी वेरिएबल के साथ जो हमारे पास कॉफिशिएंट होता है फाइव, इसे हम मल्टीप्लाई करवाएंगे किसके साथ कि हमारा जो है स्टूडेंट यहाँ पर मुझसे मिस्टेक हो गई है, यहाँ पर माइनस नहीं आएगा, तो आप भी यहाँ पर माइनस ना लिखिएगा, सेवनटीन एक्स वाई आएगा, सेवनटीन एक्स वाई, तभी तो हम फैक्टराइज कर सकेंगे, ऐसे तो नहीं कर सकेंगे ना। अगर मैं यहाँ पर फाइव को मल्टीप्लाई करवाऊँ ट्वेल्व के साथ तो हमारे पास क्या आता है, फाइव मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व, तो स्टूडेंट हमारे पास आएगा माइनस ट्वेल्व है तो माइनस ट्वेल्व के साथ मल्टीप्लाई करवाऊंगी तो माइनस सिक्सटी। अब देखें, अब मैंने क्या करना है कि कोई से ऐसी दो मैंने वैल्यूज लेनी है जिन्हें मल्टीप्लाई करवाऊँ तो माइनस सिक्सटी आए एंड प्लस या माइनस करवाऊँ तो हमारे पास माइनस सेवनटीन एक्स वाई आए। अब आपको पता है कि मैं यहाँ पर क्या लूँगी कि कोई सी दो ऐसी वैल्यूज़ लेंगे जिन्हें मल्टीप्लाई करवाएं तो हमारे पास माइनस सिक्सटी आए। तो स्टूडेंट अगर मैं इस तरह लूँ कि माइनस ट्वेंटी को मल्टीप्लाई करवाऊँ थ्री से तो आपको पता है सिक्सटी आएगा ऑलरेडी, एंड then जब उन्हें मैं माइनस या प्लस करवाऊंगी तो हमारे पास क्या आएगा माइनस सेवनटीन, क्योंकि माइनस ट्वेंटी में से प्लस थ्री करेंगे तो हमारे पास आएगा माइनस सेवनटीन। अब मैं क्या करती हूँ, अब मैं इसे पुट करती हूँ five x square minus twenty x y, क्योंकि स्टूडेंट हमारे पास एक्स वाई आएगा, यहाँ पर हमारे पास जो वेरिएबल है एक्स स्क्वायर है एंड then Y यहाँ पर जो माइनस ट्वेल्व के साथ वेरिएबल है वो वाई स्क्वायर है, इसलिए यहाँ पर हमारे पास माइनस ट्वेंटी एक्स वाई आएगा क्योंकि दरमियान में भी यहाँ पर माइनस सेवनटीन एक्स वाई है, तो plus three x y minus twelve y square. अब मैं क्या करूँगी स्टूडेंट यहाँ पर कि मैं इन दोनों में से जो हमारे पास कॉमन निकलता है उसे मैं कॉमन लूँगी। यहाँ पर क्या कॉमन है फाइव एक्स, तो अंदर क्या रहेगा एक्स माइनस फोर वाई, यहाँ पर क्या कॉमन है प्लस थ्री वाई और अंदर क्या आएगा एक्स माइनस फोर वाई। अब देखें जो कॉमन है उसे आपने बाहर पहले ले लें, four minus x minus four y, five x plus three y. अब देखें यहाँ पर कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो सेम है, बिल्कुल मिलता है इससे, तो मैं देखूंगी इसके स्टूडेंट यहाँ पर जो हमारा सी ऑप्शन है वो करेक्ट है। स्टूडेंट एट एमसीक्यू है हमारे पास, factors of twenty seven x cube minus one divide by x cube are. इसके हमने फैक्टर्स फाइंड आउट करने हैं। जैसे कि स्टूडेंट आप जानते हैं कि हमारे पास फार्मूला है a cube minus b cube is equal to a minus b a square plus a b plus b square. अब ये फार्मूला तो आपको पता ही है। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास जो इन्होंने टर्म दी है वो है twenty seven x cube minus one divide by x cube. यहाँ पर जो x है उसका क्यूब है, मतलब कि होल का क्यूब नहीं है। अगर मैं इसे होल का क्यूब बनाऊं तो आप जानते हैं कि स्टूडेंट हमारे पास आएगा थ्री, थ्री एक्स का क्यूब। आपको पता है जब थ्री को हम थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करवाते हैं तो स्टूडेंट हमारे पास आता है ट्वेंटी सेवन। सेम ऐसे ही one divide by x cube है, अगर मैं इसे इस तरह लिख दूं वन डिवाइड बाय एक्स का क्यूब, तो आपको पता है कि ए की जगह हमारे पास आ गया three x and then b हमारा क्या हो गया एक्स। तो मैं यहाँ पुट करती हूँ three x minus one divide by x and then यहाँ पर ए स्क्वायर की जगह पर मैं थ्री पुट कर देती हूँ, थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस ए की जगह हमारे पास थ्री एक्स, बी की जगह one divide by x plus and then b हमारा हो गया वन डिवाइड बाय एक्स का स्क्वायर। अब देखें यहाँ पर मैं क्या करती हूँ, इसे सॉल्व करती हूँ। Three x minus one divide by x, ये तो सेम ऐसे ही रहेगा। यहाँ पर three three the nine x square plus x से स्टूडेंट हमारा ये एक्स कैंसिल हो गया तो क्या रह जाएगा three plus one divided by x square. तो स्टूडेंट ए का क्यूब माइनस बी का क्यूब ये तो हमने फाइंड आउट कर लिया है इसमें वैल्यूज पुट करके। तो आप देख सकते हैं कि स्टूडेंट यहाँ पर जो हमारा ए ऑप्शन है वो करेक्ट है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि स्टूडेंट हमने Review Exercise 5 का क्वेश्चन नंबर वन को कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगें तो please like and subscribe my YouTube channel Math by jojo और स्टूडेंट आप बेल के बटन को दबाना मत भूलेगा ताकि आपको मेरी आने वाली हर वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। स्टूडेंट अब हम कर रहे हैं Review Exercise 5 का क्वेश्चन नंबर टू जो कि है फिल इन द ब्लैंक्स। इसमें हमने फिल इन द ब्लैंक को सॉल्व करना है। फर्स्ट है इसका x square plus five x plus six. Simple इसमें स्टूडेंट हमने क्या करना है कि हम इसे फैक्टराइज करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि एक्स स्क्वायर इसके साथ जो कॉफिशिएंट है वो वन है एंड then यहाँ पर कांस्टेंट हमारे पास क्या है six. One multiply by six is equal to six. अब स्टूडेंट आप जानते हैं कि हम कोई ऐसी दो वैल्यूज लेंगे जिन्हें मल्टीप्लाई करवाएं तो हमारे पास आए सिक्स एंड then जिन्हें प्लस या माइनस करवाएं तो स्टूडेंट हमारे पास आए फाइव। जैसे कि आप जानते हैं कि स्टूडेंट अगर हम थ्री को मल्टीप्लाई करवाएंगे टू से तो हमारे पास आएगा सिक्स एंड then जब हम थ्री को टू से प्लस करवाएंगे तो हमारे पास आएगा फाइव। तो अब स्टूडेंट मैं क्या करती हूँ, मैं यहाँ पर सिंपल इसे सॉल्व करती हूँ, यहाँ पर सॉल्व कर देती हूँ x square plus five x plus six. यहाँ पर मैं क्या करूँगी x square plus three x plus two x plus six. अब देख सकते हैं कि यहाँ से मैं एक्स को कॉमन ले लूँगी, एक्स प्लस थ्री, यहाँ से मैं कॉमन लूँगी टू को तो अंदर क्या आएगा एक्स प्लस थ्री। अब देखें यहाँ पर हमारे पास कॉमन क्या है, एक्स प्लस थ्री कॉमन है तो पहले मैं एक्स प्लस थ्री लिख लेती हूँ and then x plus two लिख लेती हूँ। आप जान सकते हैं कि यहाँ पर जो x square plus five x plus six की फैक्टराइज वैल्यू आई है वो है यहाँ पर x plus three and x plus two. अब मैं स्टूडेंट यहाँ से इसे रेज कर देती हूँ ताकि हम नेक्स्ट भी सॉल्व कर सकें।
अब इसका सेकंड पार्ट है student four a square minus sixteen. अब मैं इसे किस तरह सॉल्व करूंगी स्टूडेंट? अगर मैं इसे इस तरह ले लूँ कि पहले मैं यहाँ पर four a square minus sixteen लिख लेती हूँ। अगर मैं यहाँ से फोर कॉमन ले लूँ, फोर को मैंने कॉमन लिया तो अंदर क्या आएगा, ए स्क्वायर माइनस फोर। जैसे कि स्टूडेंट आप जानते हैं कि ए हमारे पास एक फार्मूला है a square minus b square, ये हमारे पास किसके इक्वल होता है, ए प्लस बी के equal and then a minus b के इक्वल। अब मैं इसे इसी फॉर्म में लेकर आती हूँ। ए स्क्वायर यहाँ पर फोर है, अगर मैं इसे माइनस टू का स्क्वायर लिख लूँ तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब मैं क्या करती हूँ, फोर, अब इसे एक बार मैं प्लस में खोल लेती हूँ एंड then एक बार मैं इसे माइनस में खोल लेती हूँ। यहाँ पर मैं लिखती हूँ a minus two and then a plus two. तो आप देख सकते हैं कि student four a square minus sixteen equal है हमारे पास four a minus two a plus two. अब इसका थर्ड है हमारे पास four a square plus four a b plus, यहाँ पर इन्होंने हमें एक कहा है कि कंप्लीट स्क्वायर इसका हमने करना है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगी स्टूडेंट के, अगर मैं यहाँ पर इस तरह करूँ कि four a square plus four a b, four a square plus four a b मैं सिंपल यहाँ पर राइट कर लेती हूँ एंड then हमें, हमने इसका थर्ड भी फाइंड आउट करना है। तो मैं क्या करूँगी, पहले तो स्टूडेंट मैं इसका परफेक्ट स्क्वायर बनाती हूँ, two a square plus two, आपको पता है कि हमारे पास फार्मूला क्या होता है, a square plus two a b plus b का स्क्वायर हमारे पास फार्मूला होता है। अब देखिए फार्मूले की जगह तो मैंने फार्मूले का टू ही लिख दिया, ए की जगह मैं लिखूंगी टू ए। जैसे कि आप जानते हैं स्टूडेंट, अगर हम टू को टू से मल्टीप्लाई करें फोर ए तो हमारा बनता है। अब बी भी हमारे पास आना चाहिए, तो यहाँ पर मैं सिंपल बी को राइट कर दूंगी, ठीक है। अब देखें two two the four, four a भी इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा एंड then B भी इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो फोर ए बी हमारा आ जाएगा। प्लस अब मैं यहाँ पर जो ये फिल इन the blank है यहाँ पर मैं लिख दूंगी बी। तो स्टूडेंट आप जान सकते हैं कि यहाँ पर मैं four a square plus four a b plus b का स्क्वायर हमारे पास यहाँ आ जाएगा। अब इसका फोर्थ है x square divide by y square minus two plus y square divide by x square. अब स्टूडेंट आप जानते हैं कि हमारे पास ए स्क्वायर यहाँ पर माइनस है तो मैं माइनस यूज करूंगी, minus two a b plus b square किसके इक्वल होता है, ए प्लस बी का स्क्वायर। ये स्टूडेंट इन्होंने हमें फार्मूला दिया हुआ है और इन्होंने कहा हुआ है कि इसे आप कंप्लीट इसकी फॉर्म में लिख दें। अब यहाँ पर देखें, अगर मैं यहाँ पर x square divide by y square को अगर मैं इसे यहाँ पर लिखूं एक ही जगह एक्स डिवाइड बाय वाई का स्क्वायर कंप्लीट स्क्वायर में माइनस टू ए की जगह x divide by y, b की जगह मैं इसे खाली छोड़ देती हूँ, प्लस बी स्क्वायर हमारे पास क्या है, y divided by x का स्क्वायर। अब मैं b की जगह y divide by x लिख दूंगी। अब जैसे कि आप जानते हैं स्टूडेंट, अगर मैं इसको इससे कैंसिल कर दूं, इसको इससे कैंसिल कर दूं, तो हमारे पास माइनस टू ही आएगा ना, तो सेम वही आता है। अब मैं इसे कंप्लीट फॉर्म में लिख दूंगी। कंप्लीट फॉर्म में मैं किस तरह लिखूंगी, x divided by y plus y, sorry plus नहीं माइनस, क्योंकि यहाँ पे माइनस यूज हो रहा है, minus y divide by x का स्क्वायर। अब मैं यहाँ पर फिल इन the blank की जगह ये लिखूंगी x divide by y minus y divide by x का स्क्वायर। स्टूडेंट ये हमारा हो गया। अब इसका फाइव है x plus y x square minus x y plus y square. अब आपको पता है कि स्टूडेंट हमने एम सी क्यू में भी ये वाला फार्मूला लिया था। मैं सिंपल यहाँ पर आपको पता है a plus b a square minus a b plus b का स्क्वायर। अब मैं इसे कंप्लीट फॉर्म में किस तरह लिखूंगी कि हमारे पास इक्वल होता है student a cube plus b cube के इक्वल। तो यहाँ पे इन्होंने एक्स वाई की फॉर्म में दिया हुआ है, तो एक्स वाई की फॉर्म में लिख दूंगी एक्स क्यूब प्लस वाई का क्यूब। अब इसका सिक्स है factor form of x four minus sixteen is. Student हमने इसे फैक्टर फॉर्म में लिखना है। सबसे पहले तो मैं इसे यहाँ से रेज कर देती हूँ ताकि हमारे लिए स्पेस बन जाए, हम आसानी से कर सकें इसे सॉल्व। अब देखें मैं इसे किस तरह फैक्टर फॉर्म में करूँगी कि एक्स स्क्वायर का स्क्वायर, अगर मैं एक्स स्क्वायर का स्क्वायर लिखूंगी तो स्टूडेंट एक्स फोर ही आ जाएगा ना, माइनस फोर का स्क्वायर। अब देखें फोर का स्क्वायर हमारे पास सिक्सटीन ही होगा। अगर मैं इसे a plus b and then a minus b की फॉर्म में खोलूँ तो आपको पता है मैं कैसे खोलूंगी, x square minus four x square plus four. अब देखें अगर मैं इसे अब इस तरह लिखूं एक्स स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर करके लिख दूं तो कोई फ़र्क तो नहीं पड़ेगा ना, टू का स्क्वायर तो फोर ही होता है, एक्स स्क्वायर प्लस फोर। अब देखें मैं क्या करती हूँ यहाँ पर, अगर मैं इसे एक दफ़ा प्लस की फॉर्म में खोलूँ एंड एक दफ़ा मैं माइनस की फॉर्म में खोलूँ तो कोई मसला तो नहीं होगा ना, x plus two x minus two x square plus four student हमारा यहाँ पर इसका आ जाएगा factor x plus two x minus two x square plus four. Student हमारा यहाँ पर इसका फैक्टर बन गया। अब इसका सेवन्थ पार्ट है student, if x minus two is a factor of p of x is equal to x square plus two k x plus eight eight, then find k. Student हमने इसमें k find out करना है। सिंपल हम इसे फैक्टर थ्योरम लगा के स्टूडेंट हम सॉल्व इसे करेंगे। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगी कि मैं लिखूंगी P of x minus two is equal to zero and x is equal to two. यहाँ पर मैं लिखूंगी स्टूडेंट बाय रिमाइंडर थ्योरम, मैं यहाँ लिखती नहीं हूँ, बस सिंपल यहाँ पर टू लिख देती हूँ। अब देखिए मैं यहाँ क्या लिखूंगी कि एक्स स्क्वायर की जगह मैं टू को पुट कर दूंगी, टू का स्क्वायर प्लस टू के एक्स की जगह टू प्लस एट। अब मैं इसे किस तरह सॉल्व करूंगी स्टूडेंट, टू टू द फोर आ जाएगा प्लस फोर के प्लस एट। अब आपको पता है कि स्टूडेंट हमारा एक्स माइनस टू फैक्टर उस वक्त होगा जब इसका रिमाइंडर हमारा होगा ज़ीरो। अगर मैं यहाँ पे इक्वल टू ज़ीरो कर देती हूँ ताकि हम के की वैल्यू जो है वो हम इजी से फाइंड आउट कर सकें, तो इक्वल टू यहाँ पर ज़ीरो आ जाएगा, इक्वल टू ज़ीरो आ जाएगा। अब आपको पता है एट प्लस फोर हमारे पास ट्वेल्व होता है, plus four k is equal to zero. अब मैं क्या करती हूँ, फोर के को मैं इधर रखती हूँ एंड then ये प्लस ट्वेल्व है दूसरी तरफ जाके माइनस ट्वेल्व हो जाएगा, k is equal to minus twelve divide by four. अब आपको पता है four one the four, four three the twelve, तो k is equal to minus three student हमारा आंसर आ जाएगा। तो मैं यहाँ पर माइनस थ्री पुट कर दूंगी। जैसे कि आप देख सकते हैं स्टूडेंट हमने Review Exercise 5 का क्वेश्चन नंबर टू भी सॉल्व कर लिया है। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगे तो मैं आपको अगेन बता दूं, please like and subscribe my YouTube channel Math by Jojo. Student अब हम इसका लास्ट क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं जो कि है question number three, factorise the following. Simple student हमने इसमें फैक्टराइज करना है। फर्स्ट पार्ट है इसका x square plus eight x plus sixteen minus four y square. जैसे कि आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन में स्टूडेंट हमारे पास फोर टर्म्स हैं। अब मैं क्या करूंगी, थ्री को मैं कंबाइन कर लूंगी एंड then one को मैं अलहदा से ही सॉल्व करूंगी। सॉल्यूशन में स्टूडेंट मैं क्या करती हूँ, यहाँ पर एक्स स्क्वायर, सबसे पहले तो मैं यहाँ पर फार्मूला लिख लेती, सॉरी क्वेश्चन लिख लेती हूँ, x square plus eight x plus sixteen minus four y square. सबसे पहले तो स्टूडेंट मैं इन तीन टर्म्स को सॉल्व कर लेती हूँ एंड then साथ ही मैं इसे सॉल्व करूँगी। अब देखें स्टूडेंट यहाँ पर मैं क्या करूँगी, आप जानते हैं कि a square plus two a b plus b square. Simple student ये जो हमारे पास थ्री टर्म्स हैं मैं इसे इसमें कन्वर्ट करूँगी। आप जानते हैं कि अगर मैं इसे इस तरह लिखूं कि एक्स स्क्वायर प्लस टू तो हमारे पास फार्मूले वाला आ गया जो कि यहाँ लिखा हुआ है। एक ही जगह अगर मैं एक्स स्क्वायर लिख दूं, सॉरी एक्स लिख दूं, क्योंकि यहाँ पर ए हमारे पास एक्स है ना, हमने कंसीडर किया है, तो बी की जगह मैं यहाँ पर अभी खाली छोड़ देती हूँ ताकि जब हम बी की वैल्यू को सॉल्व करें तो आपके लिए आसानी हो। प्लस अब आपको पता है मैं फोर को अगर मल्टीप्लाई करवाऊँ फोर से तो हमारे पास आएगा सिक्सटीन, तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ फोर का स्क्वायर। अब सिंपल यहाँ ए की जगह मैंने x लिखा था एंड then b की जगह स्टूडेंट मैं यहाँ पर फोर लिख लेती हूँ। ये एक फार्मूला तो मैंने यहाँ पर बना लिया है। अब मैं क्या करूँगी, यहाँ पर मैं परफेक्ट स्क्वायर बना लूँगी फोर वाई स्क्वायर का, तो आपको पता है टू वाई होल का स्क्वायर हमारा यहाँ परफेक्ट बन गया है। अब देखें, अब मैं क्या करूँगी कि इस फार्मूले को मैं क्लोज कर लूँगी। इस फार्मूले को मैं किस तरह क्लोज करूँगी, आपको पता है a square plus two a b plus b square is equal होता है ए प्लस बी के होल स्क्वायर के इक्वल। अब देखें, ये हमारे पास ए हो गया, ये हमारा हो गया बी। अब मैं इसे कंप्लीट करती हूँ, एक्स प्लस फोर का स्क्वायर माइनस टू वाई का स्क्वायर। अगर स्टूडेंट मैं कंसीडर करूं कि ये हमारे पास कंप्लीट ए है एंड then ये बी है, तो मैं इसे किस तरह ओपन करूंगी फार्मूले के तहत, आपको पता है a square plus b square, sorry minus b square, a square minus b square किसके इक्वल होता है, a plus b and then a minus b. अब मैं इसे इस तरह खोल लूँगी, x plus four plus two y. सबसे पहले तो स्टूडेंट मैं इसे माइनस से खोल लेती हूँ एंड then फिर उसके बाद मैं इसे प्लस से ओपन कर लूँगी। अब मैं क्या करूँगी, यहाँ पर x plus four minus two y. अब देखिए, अगर आपने इसे अरेंज करना है तो आप इसे अरेंज कर लें। अगर मैं यहाँ पर अरेंज कर लेती हूँ इसे, x plus two y plus four and then x minus two y plus four, student हमारा इसका आंसर आ जाता है। अब मैं चलती हूँ इसके सेकंड पार्ट की तरफ जो कि है four x square minus sixteen y square. अब इसके सोल्यूशन में स्टूडेंट मैं क्या करती हूँ, सबसे पहले तो क्वेश्चन लिखती हूँ जो कि है four x square minus sixteen y square. अब आपने ये देखना है सबसे पहले कि इसमें से कॉमन क्या निकलता है। आपको पता है इसमें से कॉमन हमारे पास फोर आता है तो अंदर क्या बचेगा, x square minus four y का स्क्वायर। अब देखिए मैं यहाँ पर लिखती हूँ four x square minus four y square है। अगर मैं स्टूडेंट इसे इस तरह कर लूँ कि फोर वाई को कंप्लीट स्क्वायर में कर लूँ तो हमारे पास कोई मसला तो नहीं होगा ना। X square minus two y का स्क्वायर यहाँ पर मैंने इसे लिख लिया है। अब स्टूडेंट के हमारे पास वही फार्मूला बन गया ना, a square minus b square किसके इक्वल होता है, a plus b and then a minus b. अब मैं सिंपल इसे इस तरह लिख लूँगी, four x minus two y, इसे आप ए समझ लें, इसे आप बी समझ लें, and then x plus two y student हमारा यहाँ पर इसका आंसर आ जाता है। अब मैं इसका स्टूडेंट यहाँ पर थर्ड पार्ट को सॉल्व करती हूँ जो कि है nine x cube plus twenty seven x plus eight. अब मैं इसके सोल्यूशन में स्टूडेंट क्या करती हूँ, इसमें तो हमने सिंपल ही फैक्टराइज करना है, कोई ऐसा मसला नहीं है। सबसे पहले तो यहाँ पे क्वेश्चन लिख लेती हूँ, nine x square plus twenty seven x plus eight. अब देख सकते हैं कि स्टूडेंट यहाँ पर हमारे पास कॉफिशिएंट क्या है, नाइन, एंड then constant क्या है हमारे पास एट। जब मैं नाइन को मल्टीप्लाई कराऊंगी एट से तो स्टूडेंट हमारे पास आएगा सेवेंटी टू। अब आपने यहाँ पर फैक्टराइज करवाने के लिए कोई ऐसी दो वैल्यूज लेनी है जिन्हें मल्टीप्लाई करवाएं तो स्टूडेंट हमारे पास आए सेवेंटी टू, एंड then या प्लस या माइनस करवाएं तो स्टूडेंट हमारे पास आए ट्वेंटी सेवन। अब स्टूडेंट जैसे कि आप जानते हैं कि अगर मैं ट्वेंटी फोर को मल्टीप्लाई करवाऊं थ्री से तो हमारे पास क्या आएगा, सेवेंटी टू ही आएगा ना, twenty four multiply by three. And then जब मैं इन्हें प्लस करवाऊंगी तो हमारे पास क्या आएगा, ट्वेंटी सेवन। तो जो हमने ये फैक्टर लिए हमारे पास ठीक है, मैं इन्हें यहाँ पर पुट करती हूँ, nine x square plus twenty four x plus three x plus eight. अब देखें यहाँ से हमारे पास कॉमन क्या आता है स्टूडेंट, थ्री एक्स, अंदर क्या रहेगा हमारे पास थ्री थ्री द nine, three x plus eight. यहाँ से मैं कॉमन लूंगी प्लस वन, अंदर क्या आएगा थ्री एक्स प्लस एट। अब देखें यहाँ पर कॉमन क्या है थ्री एक्स प्लस एट, इसे मैं लिख लेती हूँ एंड then यहाँ पर क्या आएगा थ्री एक्स प्लस वन जो रह गया है वो लिख दूंगी। आप देख सकते हैं स्टूडेंट ये हमारा आंसर आ गया है। अब मैं इसकी फोर्थ पार्ट की जानिब चलती हूँ जो कि है वन माइनस सिक्सटी फोर जी का क्यूब। अब देखें यहाँ पर जी का क्यूब है तो इसका क्या मतलब है कि कंप्लीट क्वेश्चन को मैं क्यूब फॉर्म में लेकर आऊंगी। मैं किस तरह लेकर आऊंगी सॉल्यूशन में, सबसे पहले तो इसे यहाँ पर लिखती हूँ वन माइनस सिक्सटी फोर जी का क्यूब। अब देखें अगर मैं इसे इस तरह लिख लूँ कि वन का क्यूब कर लूँ, क्योंकि वन को अगर थ्री टाइम्स हम मल्टीप्लाई करवाएंगे वन ही आएगा, कोई ऐसा मसला ही नहीं है। तो माइनस सिक्सटी फोर यहाँ पर है, तो स्टूडेंट आपको पता है जब फोर को मल्टीप्लाई करवाएंगे फोर से तो हमारे पास आता है सिक्सटीन, एंड then जब उसे अगेन सिक्सटीन को फोर से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो हमारे पास आएगा सिक्सटी फोर। इसका मैं होल का कर लेती हूँ क्यूब, फोर जी का क्यूब। अब देखिए मैं इसे किस तरह ओपन करूंगी, आप समझ लें ये ए है एंड then ये बी है, और फार्मूला आप सबको ही पता है A minus B A square plus A B plus B square. ये हमारे पास A cube and then minus B cube का फार्मूला है। अब मैं इसे इस तरह ही ओपन करूंगी, ये वन माइनस फोर जी, ये हमारे पास ए हो गया, ये बी हो गया, एंड then one का स्क्वायर वन प्लस ए की जगह मैं वन लिखूंगी एंड then B की जगह फोर जी प्लस बी की जगह अब ये बी हमने लिखना है तो यहाँ पर फोर जी लिख दूंगी, फोर जी का स्क्वायर। अब आपको पता है कि मैं यहाँ पर क्या करूँगी कि one minus four g इसे मैं सॉल्व कर लूँगी। One plus four z, four four the sixteen, sixteen z square student हमारा यहाँ पर इसका आंसर आ गया है। अब मैं स्टूडेंट इसका नेक्स्ट क्वेश्चन 5 को सॉल्व करती हूँ। 5 हमारे पास है eight x cube minus one divided by twenty seven y का क्यूब। अब मैं इसे स्टूडेंट किस तरह सॉल्व करूंगी कि क्यूब फॉर्म में इसे सिंपल मैं लेके आऊँगी, परफेक्ट क्यूब बनाऊंगी इसे मैं। सोल्यूशन में सबसे पहले मैं क्या करती हूँ कि यहाँ पर क्वेश्चन लिख लेती हूँ, eight x cube minus one divide by twenty seven y का क्यूब। अब आपको पता है कि इसे अगर मैं टू एक्स क्यूब की फॉर्म में लिख, लिख लूँ तो हमारे पास यही आएगा एट। टू को अगर थ्री से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो हमारे पास एट ही आएगा, minus one divide by three y का क्यूब। अब देखिए मैं इसे किस तरह ओपन करूंगी। आपको पता है कि ए का क्यूब माइनस बी का क्यूब किसके इक्वल होता है, a minus b, a square plus a b plus b का स्क्वायर। अब मैं इसे कंसीडर कर लेती हूँ, हमारे पास ए है, ये हमारे पास बी है। अब मैं इसे सॉल्व कर लेती हूँ। ए की जगह two x minus one divide by three y and then a की जगह मैं टू एक्स लिख लेती हूँ, टू एक्स का स्क्वायर प्लस ए की जगह पे मैं two x and then b हमारे पास आ जाएगा one divided by three y plus b की जगह one divide by three y का स्क्वायर मैं लिख लेती हूँ। अब देखें two x minus one divide by three y, इसे मैं सॉल्व कर लेती हूँ सिंपल, फोर एक्स स्क्वायर आ जाएगा plus two x divide by three y, two x जो है इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा and then plus one divide by nine y square. Student यहाँ पर हमारा इसका आंसर आ गया है। अब इसका मैं स्टूडेंट सिक्स पार्ट को सॉल्व करती हूँ जो कि है two y square plus five y minus three. Simple हमने क्या करना है स्टूडेंट, यहाँ पर इसकी Factorization करनी है। सॉल्यूशन सबसे पहले तो यहाँ पर मैं क्वेश्चन राइट कर लेती हूँ, two y square plus five y minus three. अब देखें यहाँ पर हमारे पास कोफिशिएंट क्या है टू एंड then constant क्या है माइनस थ्री। टू को मैं मल्टीप्लाई करवाऊंगी माइनस थ्री से तो स्टूडेंट हमारे पास आएगा माइनस सिक्स। अब देखिए हमने यहाँ पर कोई ऐसी दो टर्म्स लेनी है जिन्हें मैं मल्टीप्लाई करवाऊँ तो हमारे पास आए माइनस सिक्स एंड then जिसे मैं प्लस या फिर माइनस करवाऊँ तो हमारे पास आए फाइव। अब देखें आप जानते हैं कि आ, अगर मैं इसे इस तरह करवा दूं कि प्लस सिक्स को मैं मल्टीप्लाई करवा दूं स्टूडेंट माइनस वन से तो हमारे पास क्या आएगा, माइनस सिक्स ही आएगा ना। एंड then जब मैं सिक्स को माइनस करूंगी वन में से plus minus minus six minus one तो हमारे पास आ जाएगा पॉजिटिव फाइव। अब ये फैक्टर्स जो है ये हमारे पास करेक्ट है, यहाँ पर मैं इसे लिख देती हूँ two y square plus six y minus y minus three. अब देखिए यहाँ से कॉमन क्या निकलता है टू वाई, तो अंदर क्या रह जाएगा वाई प्लस थ्री, और यहाँ से कॉमन क्या निकलता है माइनस वन, तो अंदर क्या रह जाएगा वाई प्लस थ्री। अब देखिए यहाँ पर क्या बनता है y plus three and two y minus one. Student यहाँ पर हमारा इसका आंसर आ जाता है। अब मैं इसका क्वेश्चन नंबर सेवन को सॉल्व करती हूँ जो कि है x cube plus x square minus four x minus four. इसे तो सिंपल स्टूडेंट मैं आ, क्या करती हूँ कि मैं इसे अरेंज कर लूँगी एंड then फिर मैं इसे सॉल्व कर लूँगी। अब देखें सबसे पहले मैं अरेंज किस तरह करूँगी इसे, x cube minus four x, पहले मैं इसे लिख लेती हूँ, फिर मैं इस टर्म को लिख लूँगी एंड then अब मैं क्या लिखूँगी, plus x square minus four. अब यहाँ पर स्टूडेंट जो कॉमन निकलता है वो मैं कॉमन निकालती हूँ। यहाँ पर कॉमन हमारे पास क्या आ जाएगा, एक्स, अंदर क्या रह जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस फोर और यहाँ से प्लस वन, अंदर क्या रह जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस फोर। अब देखें x plus one x square minus four आ गया। अगर स्टूडेंट मैं अब इसे इस तरह लिखूं कि एक्स स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर, तो कोई हमारे पास फ़र्क तो नहीं पड़ेगा ना, आ, तो टू का स्क्वायर हमारे पास फोर ही होता है। अब आप इसे कंसीडर कर लें कि ये हमारे पास ए है एंड then ये बी है, तो मैं यहाँ पर क्या लिखूंगी एक्स प्लस वन, सिंपल इसे a square minus b square फार्मूले से ओपन कर लूँगी, a minus b a plus b. अब देखिए मैं इसे किस तरह लिखूंगी, सबसे पहले तो मैं इसे माइनस में लिख लेती हूँ एक्स माइनस टू, फिर मैं इसे प्लस में लिख लेती हूँ एक्स प्लस टू। तो स्टूडेंट ये हमारा आंसर आ गया है। अब इसका एट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जो कि है twenty five m square n square plus ten m n plus one. अब इसके सॉल्यूशन में मैं क्या करती हूँ कि सबसे पहले तो मैं क्वेश्चन लिखूंगी twenty five m square n square plus ten m n plus one. अब सिंपल है, हमने यहाँ पर फैक्टराइज करना है कि हमको 25 को अगर मल्टीप्लाई करवाएं वन से तो स्टूडेंट हमारे पास आता है 25। एंड जब हम आ, हमने कोई ऐसी दो वैल्यूज लेनी है जिन्हें मल्टीप्लाई करवाएं तो 25 आए एंड then plus या माइनस करवाएं तो हमारे पास आए 10। सिंपल मैं यहाँ क्या करती हूँ 25 एम स्क्वायर एन स्क्वायर, अगर मैं 5 एम एन ले लूँगी प्लस 5 एम एन ले लूँगी प्लस वन, तो अगर हम 5 को, आपको पता है 5 में ऐड करेंगे तो 10 ही आएगा, 10 एम एन ही होगा एंड जब हम इन्हें मल्टीप्लाई करवाएंगे तो 25 m square n square हमारा बन जाएगा। अब देखिए यहाँ से हमारे पास इन दो टर्म्स में से कॉमन क्या आता है, आपको पता है इनमें से कॉमन हमारे पास 5 एम एन आएगा, तो अंदर क्या रहेगा हमारा 5 एम एन प्लस वन, क्योंकि ये हमारे पास तो कॉमन आ गया ना, तो यहाँ पर प्लस वन आ जाएगा and 5 m n plus one. अब मैं इसे सिंपल लिख लूँगी, जो कॉमन हमारे पास क्या है five m n plus one and then ये हमारे पास क्या है five m n plus one. अब आपको पता है दोनों वैल्यूज सेम है तो मैं इसे स्क्वायर करके भी लिख लेती हूँ। Five m n plus one का स्क्वायर स्टूडेंट हमारा यहाँ पर आंसर इसका आ गया है। अब इसका हम स्टूडेंट लास्ट पार्ट को सॉल्व करेंगे जो कि हमारे पास है nine one minus twelve p q plus thirty six p square q square. अब मैं इसके सोल्यूशन में स्टूडेंट क्या करती हूँ, सबसे पहले तो मैं यहाँ पर क्वेश्चन लिख लूँगी p q plus thirty six p square q square. अब आप देख सकते हैं कि स्टूडेंट आपको फार्मूला याद ही है कि a square minus two a b plus b square. हम अगर इसे इस फॉर्म में लेकर आए तो हम किस तरह लेकर आएंगे, आपको पता है वन तो हमारा हो गया ए, वन का स्क्वायर माइनस टू ए की जगह अगर मैं यहाँ पर लिख लूँ वन एंड देन क्यू, यहाँ पर मैं कौन सी ऐसी वैल्यू लेकर आऊँ कि जब वो दो मल्टीप्लाई हों तो स्टूडेंट हमारे बन जाए ट्वेल्व, और यहाँ पर जो अगर मैं उसी वैल्यू का स्क्वायर लूँ तो स्टूडेंट हमारे पास बन जाए थर्टी सिक्स। अगर मैं इसे यहाँ पर लूँ कि ये हमारे पास सिक्स पी क्यू मैं ले लूँ तो आपको पता है six to the twelve minus twelve p q हो जाएगा। यहाँ पर मैं प्लस लिखती हूँ थर्टी सिक्स की जगह सिक्स पी क्यू का स्क्वायर। अब आपको पता है स्टूडेंट ये हमारे पास फार्मूला बन गया है तो मैं इसे कैसे लिखूंगी, one minus six p q का स्क्वायर। ये हमारा स्टूडेंट हो गया आंसर। स्टूडेंट जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमने Review Exercise 5 को कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगे तो please like and subscribe, share my YouTube channel Math by jojo. Student आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर मेरी तमाम वीडियोस का लिंक ले सकते हैं और सर्च बार पर जाकर अगर आप Math by jojo लिखेंगे तो स्टूडेंट आपको मेरा चैनल मिल जाएगा एंड देन वहाँ पर तमाम प्लेलिस्ट मौजूद हैं। आपने अगर कोई भी वीडियो देखनी हो तो आप मेरी प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं। अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट चैप्टर में जो कि है चैप्टर नंबर सिक्स। इसके लिए अल्लाह हाफिज़।